यार कुछ भी हो, पप्पू यादव पुक्का फाड़ के रोने लगते हैं और इस बार तो मीडिया से फ्रस्ट्रेट होके पप्पू यादव कैमरा के सामने ही रोने लगे। अब कल वाले वीडियो में तो बताया ही था कि किस तरीके से एक करोड़ रुपया रंगदारी का चार्ज लगा था, जिसपे एसपी को ही गलत बता रहे थे कि बिना जांच किए हुए अपलोड कर दिया। और आज क्या कुछ कहा है मीडिया के लिए वो आप खुद सुन लो।
आप लोग आदमी हैं, क्यों टॉर्चर करते हैं सबको, क्यों जीने नहीं देते हैं किसी को?
अब इतना सारा चीज देखने के बाद क्या लगता है, पप्पू यादव अभी भी बाहुबली है या फिर पूर्व बाहुबली इनके नाम के साथ सही लगेगा? नीचे कमेंट करो। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिहारी बाबू शत्रुघ्न सिन्हा के बारे में। जी हां, अपनी बेटी की शादी सोनाक्षी सिन्हा के शादी से बिल्कुल भी खुश नहीं है और उनका पहला प्रतिक्रिया क्या आया है वो जान लो। वो कहते हैं कि आजकल के बच्चे जो हैं वो घर वालों से पूछते नहीं हैं, अनुमति नहीं लेते हैं कि हम ये काम करें कि नहीं करें, सीधे बता देते हैं कि भाई काम कर रहे हैं आप देख लीजिए। और सच पूछे तो जिस मुस्लिम लड़के से सोनाक्षी सिन्हा का शादी 22 जून को होना है वो तो दुनिया को पता है, लेकिन शत्रुघ्न सिन्हा को अभी तक कोई बताया भी नहीं है कि कब शादी है, कहाँ है, क्या फंक्शन होगा, उनको आना है कि नहीं आना है। कुछ इस तरीके का रिलेशन जो है वो सोनाक्षी सिन्हा और शत्रुघ्न सिन्हा के बीच में है। खैर, ऐसे औलाद के लिए कुछ कहना चाहोगे? चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Manish Kashyap के बारे में। भाई साहब ये कुछ भी करे लोग गजब का ट्रोल करने लगते हैं। नहीं नहीं, हुआ ये, Manish Kashyap दिल्ली के सड़कों पे घूम रहे थे और औकात से ज्यादा ई रिक्शा पे लोगों को बैठाया हुआ था कोई आदमी, और Manish Kashyap उसको पकड़े और क्या किए आपको तो पता ही था, बढ़िया से रगड़ दिए उस रिक्शा वाले को। अब अब लोग भी कहाँ शांत रहने वाले हैं, लोग भी शुरू हो जाते हैं कमेंट में और पोस्ट करके कहने लगते हैं कि अरे मनीष भैया क्या आप रिक्शा वाले उले के चक्कर में पड़े हो, ये देखो रूस में किस तरीके से ट्रेन में पिज्जा खाते हुए लोग जा रहे हैं। इतना ही नहीं, रेलवे रूस का इतना ज़्यादा विकसित हो गया है कि पिज्जा खाइए आ एकदम सीटे पे पानी का फैसिलिटी रेलवे शुरू कर दिया है। लेकिन Manish Kashyap को रूस से इतना ज़्यादा दुश्मनी है, इतना ज़्यादा दुश्मनी है कि रूस के बारे में बातें नहीं करेंगे, खाली इंडिया के बारे में बात करेंगे।
क्या बात कर रहे हैं?
आगे बढ़ते और बात करते हैं KHESARI लाल यादव के माहौल के बारे में। अब देखिए रंग दे बसंती का जो माहौल था, क्या इनका भी हालत पवन सिंह के तरह ही हो गया है? नहीं नहीं, आप इंटरनेट पर देख रहे होंगे ना, या पहाड़ तोड़ दिया था, या रिकॉर्ड बना दिया था, हाई मतलब इस तरीके का रिकॉर्ड तो आप देख ही रहे होंगे। लेकिन अब एक रिपोर्ट निकल के आया है। रिपोर्ट में जानते हैं इस फिल्म में लगा है बनाने में 10 करोड़ रुपया। और जानते हैं शुरू के 3 दिन जब सबसे ज्यादा रश था तो ये पैसा कितना ज्यादा कमाया है, ओनली 45 लाख रुपया। सच में बहुत बहुत बुरा तरीके से बर्बाद होने वाले हैं खेसारी लाल यादव और इस फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर, क्योंकि इस फिल्म में 10 करोड़ रुपया लगा के इस फिल्म को दो हॉल तक लगाया जा चुका है। और अगर इससे पैसा रिकवर नहीं होता है 80-90% भी, तो इसको यूट्यूब और टीवी पे और इसके गाने को रिलीज करने से कोई फायदा नहीं होने वाला है, 1 करोड़ रुपया भी नहीं निकलेगा।
और जरा सोचो कि अगर सात आठ करोड़ का लॉस लग जाए एक बड़े फिल्म में तो ये डायरेक्टर प्रोड्यूसर कभी हिम्मत नहीं करेंगे। लेकिन हमको लगता है कि इतना ज़्यादा भीड़ है, ये है वो है, तो ये आर्टिकल झूठ भी हो सकता है, पता नहीं ये लोग कहाँ से पता लगाए होंगे। खैर फिल्म के मेकर को इस पे आके ऑफिशियल जानकारी देना चाहिए कि कितना ज़्यादा कलेक्शन इस फिल्म ने किया है। खैर आपको क्या लगता है 45 लाख ही कमाया होगा या फिर ज़्यादा, नीचे कमेंट करना। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं मधेपुरा के रंगदार। हाँ, रोड पे कुर्सी लगा के बैठ के मस्त रील बना रहे होते हैं, जरा रील का कुछ सेकंड देखो आप। फिर पड़ता है bihar पुलिस का नजर और कहता है मतलब बड़े रंगदार बड़ा तू। bihar पुलिस क्या करते हैं, मधेपुरा पुलिस को टैग करके इस बात को बताते हैं कि इन रंगदार का रंगदारी उतारिए, मतलब निर्देश दिया जाता है कि इन पे उचित कार्रवाई किया जाए और अब इन पे कार्रवाई होगा। तो आप भी इस तरीके का गलती मत कीजिएगा रोड वोड पे रील बनाने का, नहीं तो वायरल होगा तो इन्हीं की तरह दशा होगा आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं रति पांडे के बारे में। जी हाँ, रंग दे बसंती की हीरोइन है और खेसारी लाल यादव की आजकल फेवरेट चल रही है, फेवरेट। अब इनसे जब पवन सिंह का नाम पूछा गया तो लिटरली ये ठट्ठा के हंसने लगी। क्या हुआ आप खुद सुन लो।
पवन सिंह के साथ कब दिखिएगा?
<laughs> ये सवाल तो
बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि पवन सिंह के साथ कब दिखेंगी मैम।
देखिए, ये मेरा पहला कदम है bhojpuri में। मैं कोई हीरो चूज नहीं करने वाली, कोई नहीं होती हूँ। मुझे जो काम आएगा, अच्छा काम आएगा, मैं एक्सेप्ट करूंगी।
यानी पवन।
खैर आप क्या चाहते हैं, इन हिटलर दीदी को पवन सिंह के साथ काम करना चाहिए कि नहीं? नीचे कमेंट में लिखो या फिर इस वीडियो को शेयर करके बताओ कि अरे पवन भैया इसके साथ नहीं काम कीजिएगा तो किसके साथ कीजिएगा। अगर चाहते हैं तो आप ये काम कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं खेसारी लाल यादव के पूरे महफिल में कब्जा कर लेने के बारे में। और याद है आपको, आज से कुछ साल पहले जाइए तो इस तस्वीर में जहां खेसारी लाल यादव दिख रहे हैं वहां पवन सिंह हुआ करते थे और खेसारी लाल यादव दूर से कहीं इन सारे मंजर को देखते होंगे और कहते होंगे कि एक दिन आएगा कि हम भी इस जगह पे रहेंगे, और आज उस जगह पे हैं लेकिन पवन सिंह नहीं है। नहीं नहीं, आज रवि किशन से रिश्ता खराब हो चुका है।
हर हर महादेव।
अरे मनोज तिवारी तो इनको बैक वोट कटवा कहीं का कह देते हैं और बीजेपी से इनका चारों तरफ से रिश्ता खराबी हो गया है और आरजेडी में जाएंगे भी नहीं, इसलिए विशेष ध्यान जो है वो खेसारी लाल यादव पे दे रही है भारतीय जनता पार्टी और bhojpuri के सभी सुपरस्टार कि अब इनको लेवल में लाया जाए और जैसे पवन सिंह मदद करते थे वैसे अब खेसारी लाल यादव को स्ट्रीम में लेके आया जाए। इसलिए मनोज तिवारी के सबसे दुलारे खेसारी, रवि किशन के केक काट रहे हैं खेसारी, नरेंद्र मोदी का पोस्ट कर रहे हैं खेसारी, और यहां तक आरजेडी का लालू प्रसाद यादव का भी बर्थडे विश कर देते हैं। मतलब खेसारी लाल यादव ने हर एंगल से इस लेटर पर लात रख दिया है कि जा गाड़ी चपले। अब देखो गुरु, कमेंट में गाली देने से या फिर पवन भैया जिंदाबाद लिखने से कुछ नहीं होगा। इस वाले वीडियो को शेयर करो अगर आप शुभचिंतक हैं तो, और इस चीज पे आवाज उठाओ कि भैया कहाँ इधर उधर भटक रहे हैं, आइए bhojpuri में और फिर से अपने राजा की कुर्सी पे बैठ जाइए। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पवन सिंह के चमचों के बारे में। भाई साहब नर मादा सब परेशान है। नहीं नहीं, पहले तो कुछ लोग नाराज हुए, उसके बाद कुछ औरतें उनको ठीक नहीं लगने लगी और पता नहीं क्या नचनिया उचनिया कह दी, और अब मामला यहां तक पहुंच गया है, यहां तक
उसको हराया कौन है पता है?
कर दिए।
उसका चमचा लोग।
कौन हराया?
यार सही में बहुत गंदा रेल दी है यार, नहीं नहीं इस तरह नहीं करना चाहिए था।
काराकाट में जाके खत्म, कुछ दिन में मेहररुआ पर खत्म होता है, अब काराकाट में जाके खत्म हो गया।
चलिए आपको एक बहुत ही कमाल का अब वायरल वीडियो दिखाते हैं। वैसे तो आपने बहुत देवर भाभी चोली चड्डी का वायरल वीडियो देखा होगा, लेकिन ये जो वायरल वीडियो दिखाएंगे उसको देखने के बाद आपको लिटरली सुकून मिलेगा। लगाइए।
ये अपनों से जीती, बेगानों से जीती, लहरों से जीती, तूफानों से जीती। मैं।
ये कल्याणी मिश्रा हैं। जब सोशल मीडिया पे माथे पे तिलक लगा के अपने खूबसूरत कोयल जैसा स्वर में गाना गाती हैं तो सोशल मीडिया का सारा रिकॉर्ड टूट जाता है। लेकिन इसके माहौल को बरकरार रखने के लिए इस वाले वीडियो पे एक लाइक तो आपका बनता है। अभी तक वीडियो देख रहे हैं, कल्याणी मिश्रा को देख रहे हैं तो दाबिए एक लाइक। तो चलो दोस्तों, आज के लिए इंपॉर्टेंट न्यूज इतना ही था। कल के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और हाँ, कल अगर आप इस वाले चैनल पे आना चाहते हैं अपना न्यूज लेके तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप अपना न्यूज भेज दो।